आदर्श शिक्षण समिति बाड़मेर की ओर से चलाई जा रही इस ऑनलाइन कक्षा में आप सबका स्वागत है। कक्षा नौवीं विषय सामाजिक विज्ञान भूगोल, पाठ दो, भाग अठारह, चैप्टर दो, भारत का भौतिक स्वरूप। इससे पहले हमने भारत के भौतिक दो भागों के बारे में अध्ययन किया था। एक था हिमालय पर्वत और दूसरा उत्तर का मैदान। उसके बाद भारत के भौतिक स्वरूप का तीसरा बिंदु आता है प्रायद्वीपीय पठार। तो ये जो भारत का भाग है वो उत्तर के मैदान के ठीक दक्षिण में आता है। इसका जो निर्माण हुआ है वो क्रिस्टलीय, आग्नेय और रूपांतरित शैलों से हुआ है। गोंडवाना भूमि के टूटने और अपवाह के कारण इस भाग का निर्माण हुआ है। इसकी जो आकृति है वह एक मेज की आकृति की तरह है और इसकी जो और क्या क्या विशेषताएँ आ सकती है तो इसमें चौथी छिछली घाटियाँ और गोलाकार पहाड़ियाँ इस भाग में आई हुई है, पठारी भाग में। और इसके भाग को दो मुख्य भागों में बांटा जाता है, मध्य उच्च भूमि और दूसरी है वो दक्कन का पठार। नर्मदा नदी के उत्तर में जो प्रायद्वीपीय पठार का वह भाग जो कि मालवा के पठार के अधिकतर भागों में फैला हुआ है उसको कहा जाता है उच्च भूमि के नाम से कहा जाता है। विंध्य श्रृंखला और दक्षिण में सतपुड़ा श्रृंखला और उत्तर पश्चिम में इसको हम मानचित्र में देखते हैं तो अरावली पर्वतमाला से ये घिरी हुई है। पश्चिम की तरफ देखते हैं तो धीरे धीरे राजस्थान के जो बलुई और पथरीले मरुस्थल में ये पश्चिम की तरफ मिल मिल जाता है। इस क्षेत्र में जो प्रमुख रूप से जो नदियाँ बहती है वह नदियों में चंबल, सिंध, बेतवा, केन। दक्षिण पश्चिम से ये सब बहने के पश्चात उत्तर पूर्व की तरफ बह जाती है। इस प्रकार इस क्षेत्र में का जो ढाल है वो ये दर्शाता है कि मध्य उच्च जो भूमि है वो पश्चिम में चौड़ी है, लेकिन पूर्व की तरफ देखी जाएगी तो वो संकीर्ण है। इस पठार के पूर्वी विस्तार को स्थानीय रूप से बुंदेलखंड और बघेलखंड के नामों से पुकारा जाता है। इसकी पूर्व की विस्तार को पूर्व में दामोदर नदी के द्वारा अपवाहित छोटा नागपुर का पठार भी देखने में आता है।
त्रिभुजाकार इसका जो भूभाग है, जो नर्मदा नदी के दक्षिण में आया हुआ है, इसी के उत्तर की तरफ़ यदि हम देखेंगे तो चौड़े आधार पर सतपुड़ा की श्रृंखलाएँ आती है। महादेव, कैमूर की पहाड़ी और मैकाल जो श्रृंखला है, ये वहाँ तक इसका पूर्वी विस्तार आया हुआ है। दक्षिण का पठार पश्चिम में ऊँचा है और पूर्व की ओर इसका ढाल है वो कम है। इसका एक भाग उत्तर पूर्व में भी देखा जा सकता है, जिसको वहाँ स्थानीय रूप से मेघालय, कार्बी एंगलोंग पठार और उत्तर कछार पहाड़ी इसमें इस रूप से जाना जाता है। ये एक भ्रंश के द्वारा छोटा नागपुर पठार से अलग हो गया है। पश्चिम से पूर्व की ओर तीन महत्वपूर्ण श्रृंखलाएँ और आती है, जिसको गारो, खासी और जयंतिया के नाम से पुकारा जाता है। दक्षिण के पठार के पूर्वी और पश्चिमी सिरे पर भी दो प्रकार के घाट है, एक पूर्वी घाट है और दूसरा पश्चिमी घाट है। पश्चिमी घाट की तरफ़ यदि आप देखेंगे तो पश्चिमी घाट पश्चिमी तट के समानांतर है और पूर्वी जो तट है वो पूर्व की तरफ़ समानांतर है। पूर्वी घाट का जो विस्तार है महानदी घाटी से दक्षिण में नीलगिरी तक आता है। ये है वो देखते हैं तो इसका सबसे जो ऊँचा शिखर है वो महेंद्रगिरी है, जो 1500 मीटर तक इसकी ऊंचाई है। पश्चिमी घाट की तरफ़ यदि ऊंचाई में देखेंगे तो 900 से लेकर के 1600 मीटर तक ऊंचाई है। इसके जो सर्वोच्च शिखर है अनाईमुड़ी, जो कि दो हज़ार छः सौ पंचानवे मीटर डोडा बेटा है वो दो हज़ार छः सौ तैंतीस मीटर है। और यहाँ एक विशेष प्रकार की मिट्टी पाई जाती है जिसको स्थानीय भाषा में दक्कन ट्रैप, यानी जो काली मिट्टी है जो ज्वालामुखी से उत्पन्न हुई है अग्नि शैल से, इसलिए उसको वहाँ दक्कन ट्रैप कहा जाता है। इस प्रकार से हमने ये इसके जो भाग है पूर्वी तट और पश्चिमी घाट वाला, तो पूर्वी जो घाट है उसकी ऊंचाई 600 मीटर है। अगला जो भारत का भौतिक विभाग आता है भारतीय मरुस्थल, जिसको थार के मरुस्थल के नाम से पुकारा जाता है। इसमें ये जो अरावली पर्वतमाला है इसके ठीक ये पश्चिम में इस भाग की विशेषता यह है कि यहाँ पर डेढ़ सौ मिलीमीटर से भी कम वार्षिक वर्षा होती है, जो कि कम वर्षा कारण यहाँ वनस्पति भी बहुत कम मात्रा में पाई जाती है। गर्मियों में यहाँ भयंकर गर्मियाँ पड़ती है और सर्दियों में यहाँ बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ती है। इसकी पश्चिमी दिशा की तरफ़ हम यदि हम जाके देखें तो बहुत ही कम मात्रा में वनस्पतियाँ भी कम हैं और लंबे लंबे रेत के धोरे हैं, जिसको स्थानीय भाषा में बरखान या बालू का स्तूप के नाम से भी पुकारा जाता है।
ठीक फिर इसका अगला जो भाग है उसको कहते हैं तटीय मैदान, जो हम दोनों तरफ़ का तट देखते हैं मानचित्र में। तो जो अरब सागर की तरफ़ है इसको पश्चिमी तट कहा जाता है और बंगाल की खाड़ी की तरफ़ है इसको पूर्वी समुद्र तटीय मैदान कहा जाता है। इसके ये दो भाग हो गए। पश्चिम का तट की तरफ़ यदि हम जाएँ, जिसको इसके तीन भाग है। पहला भाग है कोंकण तट, बीच के भाग को कन्नड़ का मैदान कहा जाता है और दक्षिण का जो भाग है इसको मलाबार तट कहा जाता है। सबसे उत्तर वाला जो इसका भाग है कोंकण तट, ये मुंबई से लेकर के गोवा तक का जो इलाका उसको कहा जाएगा और बीच वाले भाग को ये, और सबसे दक्षिण में अंत तक ये वो मलाबार तट। ऐसे ही पूर्वी तट की तरफ़ बंगाल की खाड़ी वाली तरफ़ तरफ़ जाएँ तो इसके दो भाग है। उत्तर वाले भाग को उत्तरी सरकार तट और दक्षिण वाला भाग है उसको कोरोमंडल तट कहा जाता है। पूर्वी तट में जो नदियाँ बहती है, महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी, ये नदियाँ हैं इस भाग में, जो कि एक विशाल डेल्टा का निर्माण करती है। और चिल्का झील पूर्वी तट पर जो झील है, भारत में सबसे खारे पानी की सबसे बड़ी झील, जो कि उड़ीसा में महानदी का जो डेल्टा है इसके ठीक दक्षिण में आती है। अगला जो भाग आता है वो आता है द्वीप समूह। यदि हम मानचित्र में देखेंगे तो भारत के ये जो दो द्वीप समूह, एक तो आता है अरब सागर में, अरब सागर में जो कि लक्षद्वीप है, और बंगाल की खाड़ी में वो है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। केरल के मलाबार तट के पास स्थित लक्षद्वीप है। ये जो बहुत ही छोटे प्रवाल द्वीपों से बना हुआ है। पहले इनको लकाद्वीप, मिनिकाय तथा एमिन द्वीप के नाम से भी इसके जो पुराने नाम हैं। 1973 से इसको लक्षद्वीप के नाम से पुकारा गया, जो कि आपने पूर्व की कक्षा में पढ़ा था। इसका शाब्दिक अर्थ होता है लक्ष्य यानी लाख, द्वीप यानी द्वीपों का समूह, यानी लाख टापू है, लाख द्वीप है। वर्तमान में ये 32 वर्ग किलोमीटर इसका जो क्षेत्रफल है। प्रशासनिक दृष्टि से कामकाज के लिए कवरत्ती इसका प्रशासनिक मुख्यालय राजधानी है। और यहाँ पर पादप और जंतु के बहुत सारे प्रकार विविधताएँ हमको देखने में मिलेगी। पिटली द्वीप इसका ऐसा एक द्वीप है जहाँ मनुष्य नहीं रहता है, वहाँ एक पक्षियों का अभयारण्य है। दूसरे बंगाल की खाड़ी में उत्तर से दक्षिण की तरफ फैला हुआ जो द्वीप है उसको अंडमान निकोबार द्वीप समूह कहा जाता है। इसके उत्तर भाग को अंडमान, दक्षिण भाग को निकोबार कहा जाता है। विश्व की भारत की एकमात्र सक्रिय जो ज्वालामुखी है वो इसके बैरन द्वीप में देखने को मिलती है। यहाँ पर बहुत समूह है वो द्वीप आकार में बड़े संख्या में और बिखरे बिखरे हैं।
इसमें निमंजित पर्वत श्रेणियों के भी शिखर हैं। ये द्वीप समूह देश की सुरक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और जहाँ पाए जाने वाले जो पौधे और जंतुओं की बहुत ज़्यादा विविधता है। ये विषुवत अर्थात भूमध्य रेखा के पास में आया जो है, यहाँ की जलवायु भी उसी के हिसाब से है, घने जंगलों से वो ढका हुआ है। इस प्रकार से हमने इस पाठ में पढ़ा कि हमारा देश है वो विभिन्न प्रकार के विभागों का रूप में बंटा हुआ, जो कि अलग अलग इसकी विशेषताएँ प्रकट करता है। फिर भी ये सभी भाग है वो एक दूसरे के पूरक है, जो कि देश को प्राकृतिक संसाधनों से समृद्ध बनाता है। जहाँ उत्तर के पर्वत है वो जल और वनों के प्रमुख स्रोत है, तो वहीं दक्षिण उत्तरी का जो मैदान है वो अन्न का भंडार है, जिनसे प्राचीन सभ्यताओं के विकास को भी बहुत बड़ा आधार मिला है। पठारी भाग में देखेंगे तो खनिजों का विपुल भंडार है, जिसने देश को औद्योगिकरण में विशेष रूप से आगे बढ़ाने में अपनी भूमिका निभाई। तटीय क्षेत्र है उसका भी महत्व है, मत्स्य और पोत संबंधी क्रियाकलापों के लिए बढ़िया है। इस प्रकार से ये देश के विविध भौतिक आकृतियाँ भविष्य में विकास के लिए अनेक संभावनाएँ प्रकट करती है, जो कि देश को एक मजबूती प्रदान करती है। आइए अंत में हम प्रश्नोत्तर देखते हैं। आज हमने तो पहला प्रश्न है, अरब सागर में कौन सा द्वीप स्थित है? दूसरा है, पूर्वी समुद्र तटीय मैदान के दक्षिण भाग को किस नाम से जाना जाता है? तीसरा है, प्रायद्वीप किसे कहा जाता है? चौथा प्रश्न है, पूर्वी घाट का जो सर्वोच्च शिखर है वह कौन सा है? और पांचवा और अंतिम है, भारतीय मरुस्थल का वर्णन करना है। धन्यवाद।